Hello guys, welcome back to my channel. Guys स्वागत है आपका मेरे चैनल Knowledge Gain पे। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे E Invoice के लिए। E Invoice यानी आप जो नॉर्मल invoice बनाते हैं gst के लिए, वो अब आपको E invoice में कन्वर्ट करना है और उस पर होना चाहिए आपका IRN number. और कुछ बिजनेस को नया जो फाइनेंशियल ईयर आया है 1 अप्रैल से, उन लोगों को E invoice शुरू कर देना है। बट उनकी बहुत सारी कंफ्यूजन है जो कि मैं इस वीडियो में पूरी तरह से सॉल्व कर रही हूँ। तो थोड़ी सी लंबी वीडियो रहेगी और काफ़ी सारे कंसेप्ट E invoice के मैं आपको इसमें समझा दूंगी कि अगर जो प्रोफेशनल है या फिर जो भी बिजनेसमैन है उनके लिए। तो गाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और खुद तो आप देख ही रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी आप इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स के साथ। तो अब डिटेल्स में समझते हैं कि क्या होता है E invoice. E invoice बनाने के लिए बात करी गई है CGST rule के रूल 48 एंड सब रूल 4 में। इसमें नोटिफाई करे गए हैं कुछ रजिस्टर्ड पर्सन मैंडेटरी E invoice बनाना है और उन्हें अपनी E invoice की जो डिटेल्स हैं वो अपलोड करनी है ऑन invoice registration portal, और वहां से ऑब्टेन करना है invoice reference number, that is IRN number. मतलब कि जब तक E invoice में IRN number नहीं होगा ना तो वो वैलिड नहीं होगा, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो गाइज इस कंसेप्ट को थोड़ा सा इजी लैंग्वेज में समझते हैं। जब आप सेल करते हैं तो क्या होता है कि जैसे कि एक होता है बायर और एक होता है सप्लायर, और सप्लायर जब बायर को सेल करता है, बायर को वो एक invoice या हम उसको बिल भी, अ, कह देते हैं, तो वो एक बिल इशू कर देता है। पर जो gst का रूल 48 सब रूल 4 बोलता है कि अगर आप नोटिफाइड पर्सन यानी कि जिनके टर्नओवर 5 करोड़ से ज्यादा है और आपने ऐसे सेल्स के केस में बी टू बी की है, यानी कि जो सप्लायर है उसके पास भी gst नंबर है और जो बायर है उसके पास भी gst नंबर है, तो इस केस में आपको invoice पर IRN नंबर जरूर जनरेट करना है। तो जो आप ये नॉर्मल बिल बनाते हैं ना, तो ये तो आपकी, अ, प्रोसेस रहेगी। अब आप आ जाइए नोटिफाइड पोर्टल IRP पे। ये E invoice का पोर्टल है e invoice dot G O V dot in. इसमें E invoice एक भी है, दो भी है और आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। उस पर आपको एक invoice J S O N I N V zero one यहाँ पर अपलोड कर देना है और ये पोर्टल आपको बैक में आपका साइंड invoice देगा with IRN and QR code. तो गाइज ये है प्रोसेस। और आप अकाउंटिंग करने के लिए जो भी सॉफ्टवेयर यूज करते हैं उन्हीं को यूज करके आप E invoice बना सकते हैं, क्योंकि वो इंटीग्रेट हो जाते हैं E invoice portal के साथ। यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया है। और आपको ऐसा नहीं है कि मैनुअली काम करना पड़ेगा। हाँ, अगर आपके पास नंबर ऑफ E invoice कम है, सेल्स कम है, तो आप चाहे तो E invoice portal पर एक टूल अवेलेबल है E invoice generate करने का, तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ स्क्रीन पर मैं आपको E invoice दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर आप E invoice generate करते हैं। तो गाइज E invoice जब आप जनरेट करते हैं तो आपके सामने इस तरह का जो E invoice है आपको दिखेगा, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है।
तो यहाँ पर क्या होता है I R N number, ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, तो ये निकलता है आपके E invoice system से। और यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर आपको एक क्यू आर कोड भी दिखाई दे रहा है। तो यही आपको invoice पर चाहिए और यही होगा I R P portal से, और आप अपने आप नहीं बना पाओगे, ये I R P portal से ही होगा। और अब मैं E invoice की बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन कर रही हूँ कि कैसे आपके बिजनेस पर एप्लीकेबल होगा और आप कैसे चेक करोगे, क्या होती है aggregateturnover, और भी बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, तो आपको मिस नहीं करनी है, आपको वीडियो को एंड तक देखना है। सो नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत सारे पर्सन कई बार क्लरिकल मिस्टेक कर देते हैं और वो सबसे हो जाती है और ये किसी से भी हो जाती है। तो वो पूछते हैं कि क्या हम इसमें अमेंडमेंट कर सकते हैं और कितने दिनों के अंदर इसको अमेंडमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर है E invoice once made can not be amended. अगर आपने उसे एक बार बना दिया है तो आप उसे अमेंड नहीं कर सकते हैं। You can cancel e invoice within 24 hours of its generation. Cancel कर सकते हैं विद इन 24 आवर्स के अंदर जनरेशन के। तो E invoice बनाने का एक और बड़ा फायदा है कि E invoice के बेस पर आपका जो ऑटोमेटिक ई वे बिल होता है ना, वो भी बन जाता है। और साथ ही आपकी E invoice के बेस पर आपकी जो सेल है वो आपके gst 1 में ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है। बट कैंसिलेशन आपको 24 आवर्स के अंदर अलाउ होती है, उसके बाद आप E invoice को कैंसिल नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे पर्सन ये गलतियां कर देते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता टाइम लिमिट क्या है, कि कैसे कैंसिल करना है, कितने दिन के अंदर कैंसिल करना है। बाद में फिर क्यूरीज आती है कि, अ, E invoice बना दिया था, गलत बन गया है, 24 घंटे का टाइम भी खत्म हो गया है, अब क्या करें। तो अब आप खुद सोचें कि आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि लॉ कहता है कि 24 आवर्स के अंदर आपको E invoice कैंसिल करने की ऑप्शन है, उसके बाद नहीं है। Now more important discussion, 1 April 2023 से गवर्नमेंट ने जो लिमिट थी वो चेंज करी थी कि E invoice एप्लीकेबल होगा जिनकी टर्नओवर होगी 5 करोड़ या फिर उससे ज्यादा। तो टर्नओवर कैसे निकलती है, कैसे कैसे चेंज हुए हैं, तो वो भी अभी मैं डिस्कशन कर रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गवर्नमेंट ने एक और मैंडेशन कर दिया है कि आपकी invoice पर एच एस एन नंबर जो होता है 6 डिजिट का, वो मेंशन करना जरूरी है अपने E invoice पर। और ये उन टैक्स पेयर को है जिनकी एनुअल टर्नओवर 5 करोड़ या फिर उससे ज्यादा है 15 दिसंबर 2023 के बाद से। E invoice portal पर 2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी जो है वो अवेलेबल हो चुका है। और साथ ही आप लोग एक सबसे ज्यादा जो क्वेरी करते हैं कि टाइम लिमिट क्या है E invoice बनाने की, मतलब कि जो नॉर्मल invoice बनाना है, है और एक E invoice बनाना है, क्या इनके बीच में एक टाइम गैप मिलता है? तो as per law time of supply का अगर आप सेक्शन पढ़ेंगे तो जब आप सप्लाई करते हैं तो आपको जो E invoice होता है वो बनाना पड़ता है। अगर आप पर E invoice एप्लीकेबल है तो आपको E invoice बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर तो बात ही नहीं आती कि आप कोई टाइम गैप रखें।
पर फिर भी कुछ पर्सन रखते हैं तो 30 दिन और उससे ज़्यादा का जो टाइम गैप है वो अभी हमारा जो पोर्टल है वो अलाउ करता है। तीस दिन भी उनके लिए हैं जिनकी टर्नओवर 100 करोड़ से ज़्यादा है और जिनकी टर्नओवर 100 करोड़ से कम है तो उनके लिए ऐसी कोई पर्टिकुलर फिक्स टाइम लिमिट नहीं है। बट धीरे धीरे गवर्नमेंट इस टाइम लिमिट पर भी ध्यान दे रही है आपके लिए। तो बेटर यही है कि जैसे ही invoice जनरेट होती है तो साथ ही साथ आपका E invoice भी जनरेट होना चाहिए। तो ये मेरा आपको पर्सनल सजेशन है। तो अब आपको चेक कैसे करना है कि आपका जो बिजनेस है उस पर जो E Invoice है वो एप्लीकेबल है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए आपने जब से ये gst आया फाइनेंशियल ईयर 2017-18 से लेकर अभी तक के जो फाइनेंशियल ईयर है 2023-24, सब में आपने अपनी जो टर्नओवर है वो चेक करनी है। इसके लिए आप देख सकते हैं कि 2019-20 में जो टर्नओवर थी वो 7 करोड़ से ज़्यादा हो गई थी और 1 अगस्त 2023 से 5 करोड़ से अबव पर ये जो लिमिट थी वो एप्लीकेबल हो गई थी। यानी कि इस पर्सन को अपना E invoice फाइनेंशियल ईयर 23-24 में जैसे ही रूल चेंज हुआ था 1 अगस्त 2023 से, तभी से E invoicing इसको स्टार्ट करनी थी। और अगर आप मान लीजिए ऐसा कोई पर्सन जिसकी टर्नओवर यहाँ पर आप मान लीजिए 4 करोड़ थी 2019-20 में और यहाँ पर आकर उसकी जो टर्नओवर है यानी कि जो फाइनेंशियल 23-24 जो एंड हो गया है और यहाँ पर उसकी टर्नओवर 6 करोड़ हो गई है और अब हमारा जो फाइनेंशियल ईयर 2023-24 है वो एंड हो गया है, तो अब उन्हें 1 अप्रैल 2024 से जो E invoicing है वो स्टार्ट कर देनी है। और पीछे की ईयर्स में आपकी जो टर्नओवर थी वो एक्सीड नहीं कर रही थी 5 करोड़ से, पर करंट जो फाइनेंशियल ईयर है 23-24 में जो आपकी टर्नओवर है वो 5 करोड़ से ज़्यादा है, तो आपको जो E invoicing है 1 अप्रैल से शुरू कर देनी है। तो अब इसके बाद हम बात करेंगे कि एग्रीगेट टर्नओवर होती क्या है। तो हम बार बार ये वर्ड सुनते हैं एग्रीगेट टर्नओवर, तो हमारा जो CGST एक्ट है उसका जो सेक्शन है 2 एंड सब सेक्शन 6 में लिखा हुआ है। तो एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड होती है ये सारी all taxable supplies, exempt supplies, export of goods और सर्विसेज और both, and interstate supplies of person having the same permanent account number. बिल्कुल आपने पैन इंडिया बेसिस पर कंप्यूट करनी है और एक ही पैन पर एक से ज़्यादा gst नंबर है तो ये सभी के सभी उस पर ऐड होगी, पर इसमें एक्सक्लूड कर देने हैं आपने हमारा gst, चाहे वो सेंट्रल टैक्स है, स्टेट टैक्स है, यूनियन टेरिटरी टैक्स है, इंटीग्रेटेड टैक्स है या सेस, ये इंक्लूड नहीं होंगे, ये सभी इंक्लूड होंगे इसको छोड़कर। और आपने इस तरह से जो आपकी आरसीएम की जो आपकी इनवर्स सप्लाईज है जिन पर आप परचेज पर रिवर्स चार्ज पर टैक्स देते हैं तो वो भी इंक्लूड नहीं करनी है, क्योंकि वो आपकी परचेज है वो सेल नहीं है। तो taxable supplies, exempt supplies, exports, interstate supplies to be computed on all India basis और एक्सक्लूड करना है gst. तो ऐसे निकलती है हमारी एग्रीगेट टर्नओवर। तो ये चीज़ तो आपको क्लियर हो गई होगी। और इस आर्टिकल में वैसे बहुत सारे एफएक्यू कवर हो रखे हैं, अगर मैं सारे एफएक्यू आपको यहाँ पर कवर कराऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो मैंडेटरी है E invoicing के लिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो invoices, credit note, debit notes, साथ ही बी टू बी के लिए अप्लाई है।
और बी टू सी के लिए आपको E Invoice नहीं बनाना है। तो आप इसको भी अपने पास नोट कर ले, क्योंकि बहुत सारे पर्सन इस चीज़ के लिए भी बहुत कंफ्यूज हैं। और अब हम समझते हैं कि ये किन के लिए एप्लीकेबल है। जो सप्लाई करते हैं रजिस्टर्ड पर्सन को बी टू बी के लिए, जो सप्लाई करते हैं S E Z S with and without payment, exports करते हैं with and without payment, and deem करते हैं एक्सपोर्ट्स, जो सप्लाई करते हैं गवर्नमेंट को, बिजनेस टू गवर्नमेंट, तो वो भी E Invoice के लिए एप्लीकेबल है। गवर्नमेंट ने भी एक लेटेस्ट सर्कुलर निकाला था, उसमें भी ये क्लैरिफाई कर दिया था। तो अब हम बात करेंगे E Invoice किन पर एप्लीकेबल नहीं है। तो स्पेशली E Invoice के अंदर कुछ कैटेगरीज को बताया गया है, आप देख सकते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन यूनिट्स। और यहाँ पर आप इसका ध्यान रखना, ये बात कर रहा है S E Z S unit की। तो एक यूनिट होता है और एक डेवलपर होता है। डेवलपर एक्सेप्शन में नहीं है, जो यूनिट है वो एक्सेप्शन में है। उसके बाद आप देखेंगे insurance, banking companies for financial institution including a non banking financial company, जिसको आप एन बी एफ सी भी कहते हैं। उसके बाद गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी पर ही एप्लीकेबल नहीं है, जी टी ए पे, जो कि सप्लाई करते हैं service in relation to transportation of goods by road in a good carriage. Suppliers जो कि पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस देते हैं, और सप्लायर जो कि एग्जीबिशन करते हैं सिनेमाटोग्राफ फिल्म्स की मल्टीप्लेक्स स्क्रीन्स पे। और जो पर्सन रजिस्टर्ड है in terms of rule 14 of CGST rule O I D A R, तो इन पर क्या है गाइज, इन पर E Invoicing एप्लीकेबल नहीं है। तो इनके लिए एक रूल बना है कि ये अपने invoice पर स्पेसिफाई कर देंगे कि E Invoice इन पर एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो इनका बायर होता है ना, कंफ्यूजन हो जाती है कि 5 करोड़ से ज्यादा इनकी टर्नओवर है और ये मुझे E Invoice रेस करके नहीं दे रहे हैं, तो इसलिए ये अपने invoice पर पर्टिकुलर मेंशन कर देते हैं कि हमें E Invoice से एग्जम्प्ट किया हुआ है, इसलिए हम E Invoice नहीं बना रहे हैं। तो यूजर्स को भी क्लैरिफाई हो जाता है कि मैं बिल्कुल सेफ हूँ, कोई फ्यूचर में उनके ऊपर लिटिगेशन नहीं है। तो गाइज इस आर्टिकल में मैंने आपके साथ मेजर क्वेरीज जो आती है वो कवर कर ली है। अगर आपकी टर्नओवर इस साल 5 करोड़ से एक्सीड कर गई है, पहले नहीं कर रही थी, तो आपने 1 अप्रैल से E Invoice आपको जरूर बनाना है। अब हम देख लेते हैं E Invoice की साइट को। ये वो साइट है E Invoice की जहां पर आप अपना E Invoice बना सकते हो। और यहाँ पर आप देखोगे कि आपको हेल्प का भी ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पर टूल है जो कि यहाँ पर आपको जी ई पी पी का टूल यहाँ पर मिल जाता है, जिसका कि आप यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाइम टू टाइम इसको अपडेट भी कर रखा है। और यहाँ पर आप यूजर मैनुअल भी देख सकते हैं, यहाँ पर आप प्रेजेंटेशन भी देख सकते हैं और यहाँ पर आप वीडियो भी देख सकते हैं कि कैसे E Invoice बनाना है। अगर आपकी बिलिंग की फ्रीक्वेंसी कम है तो आप ये वाला फ्री टूल भी यूज कर सकते हैं। और यही है हमारा आई आर पी पोर्टल जिस पे आकर आपको सारे काम करने होते हैं। और यहाँ पर पोर्टल पर आपको लेटेस्ट न्यूज़ भी मिलती रहती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स मैंने आपको इस वीडियो में 6 डिजिट एच एस एन का बता दिया, गवर्नमेंट जो एजेंसीज का बता दिया, आपको 2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन का बता दिया।
तो गाइज आपका जो कंफ्यूजन था E invoicing को लेके वो दूर हो गया होगा इस वीडियो के थ्रू। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और आपको पता ही है अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को
लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you guys, thank you so much.